काज किए बड़ देवन के तुम, बीर महाप्रभु देखे विचारो। कौन सो संकट मोर गरीब को, जो तुम सो नहीं जात है टारो। बैगी हरो हनुमान महाप्रभु, जो कछु संकट होए हमारो। कौन ही जानत है जग में कपि, संकट मोचन नाम तिहारो। Jai shri ram दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज के व्लॉग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज का व्लॉग बहुत ही अलग होने वाला है। पिछले व्लॉग की तरह बहुत कुछ सीखने मिलेगा, भक्ति से जुड़ा, हमारे प्रभु से जुड़ा और कई लोगों के कोई ना कोई सवाल का जवाब होगा इसमें। तो ध्यान से इस व्लॉग को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आने वाले नए नए इंटरेस्टिंग व्लॉग्स हमारे फैमिली से जुड़े हो या क्यू एन ए वाले हो या हमारे प्रभु से जुड़े हो, आप सबसे पहले देख सके। दोस्तों पता है कई लोगों का डाउट होता है कि जयेश भैया हम तो भक्ति बहुत करते हैं, पूजा पाठ भी करते हैं, लेकिन bajrangbali की कृपा हम पर नहीं हो रही है, bajrangbali के दर्शन हमें नहीं हो रहे हैं, ईश्वर का साक्षात्कार हमें नहीं हो रहा है। ऐसा क्या करें हम, प्लीज बताइए। हम सब कुछ तो कर रहे हैं मगर प्रभु हमसे प्रसन्न है कि नहीं पता नहीं, मतलब उनके दर्शन ही हमें नहीं हो रहे हैं। प्लीज बताएँ सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए। इसके उत्तर में मैं क्या कहूं, मतलब देखिए कई बार हमारे सवालों का जवाब हम ही के पास होता है मगर हमारा जो दिमाग है ना उस ओर जाता ही नहीं है। हम सब कुछ करते हैं मगर कुछ ना कुछ कहीं पे कुछ मिस हो जाता है जिसके कारण हमें जो चाहिए वो हमें नहीं मिल पाता। आपको अगर bajrangbali के दर्शन करने हैं या फिर जिस भी देवी देवता की आप भक्ति करते हैं उनके दर्शन करने हैं या साक्षात्कार करना है, तो पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। हम पूजा भक्ति करते हैं, नित्य नियम से सब कुछ करते हैं, मगर ज्यादातर लोग में एक चीज जो मिसिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो, और वो क्या है, मैं आज कुछ पंक्तियों द्वारा, एक छोटी सी कथा है उसके द्वारा आपको समझाना चाहूंगा ताकि आपके सवाल का जवाब आपके पास अंदर ही आपको पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली मैं कहां पे लैक कर रहा हूं, मेरी भक्ति में कहां कमी आ रही है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट छोटी सी कथा है, बिना स्किप किए आखिर तक सुनिएगा। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। एक समय की बात है, एक आश्रम में एक गुरु थे। उनके सत्संग और प्रवचन से प्रभावित होकर एक युवक ने उन्हें अपना गुरु बना लिया। युवक हर रोज गुरुजी के आश्रम जाता और अपने गुरुजी की सेवा करता। गुरुजी जहां भी सत्संग और प्रवचन करने जाते उस युवक को अपने साथ ले जाते। इस प्रकार वो युवक गुरुजी के साथ हर सत्संग सभा और प्रवचन में उनके साथ ही जाता। गुरुजी को कुछ दिनों से उस युवक के हाव भाव में बदलाव लगा और ऐसा लगा जैसे उस युवक का मन कहीं भटक रहा है। फिर एक दिन गुरुजी ने उस युवक को अपने पास बुलाकर एक सवाल पूछा, क्या हुआ शिष्य, कुछ दिनों से तुम बहुत परेशान लग रहे हो। युवक ने जवाब दिया, मैं पूरी श्रद्धा से प्रभु की भक्ति करता हूँ, उनके सत्संग और प्रवचन में कहीं हर बात को ध्यान से सुनता हूँ, आपकी हर आज्ञा का पालन भी करता हूँ, दिल से आपकी सेवा भी करता हूँ, लेकिन मैं आपका शिष्य इसलिए बना क्योंकि मैं जानना चाहता था कि क्या ईश्वर को प्राप्त करना संभव है, परंतु इतने दिनों से आपके साथ रहने के बाद भी मुझे उस प्रश्न का उत्तर नहीं मिला, इसलिए मेरा मन थोड़ा अशांत हो गया है। यह सुनकर गुरुजी मुस्कुराए। उन्होंने युवक से कहा कि इतनी भी क्या जल्दी है, कुछ दिन और ईश्वर के चरणों में बिताओ, फिर मैं तुम्हें ईश्वर को प्राप्त करने का मार्ग जरूर बताऊंगा। कुछ दिन बाद फिर से वो युवक अपने गुरुजी के पास अपना वही सवाल लेकर वापस आया। गुरुजी ने उस युवक से पूछा कि क्या तुम सच में ईश्वर का साक्षात्कार करना चाहते हो? तो युवक ने उत्साहित होकर कहा, हाँ गुरुजी। गुरुजी ने कहा, तो चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें ईश्वर प्राप्ति का मार्ग बताता हूं। गुरुजी अपने शिष्य को लेकर एक तालाब की ओर चल पड़े। तालाब के किनारे पहुंचने के बाद गुरुजी ने अपने शिष्य को गर्दन से पकड़कर उसका मुंह नदी में डुबा दिया। गुरुजी के यूं अचानक शिष्य को पानी में डुबोने से वो संभल नहीं पाया और पानी से बाहर आने के लिए जटपटाने लगा। फिर कुछ देर अपने शिष्य को पानी में डुबोने के बाद गुरुजी ने उस युवक को छोड़ दिया। बाहर निकलने के बाद पहले तो युवक ने एक लंबी सांस ली और गुरुजी को देखकर पूछा कि आप ये क्या कर रहे थे? तब गुरुजी ने मुस्कुराकर उससे पूछा, जब तुम पानी में थे तो क्या सोच रहे थे? तुम्हारे मन को उस समय सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत थी? युवक ने जवाब दिया, उस समय तो बस एक कतरा सांस लेने के लिए मैं मरा जा रहा था। ऐसा लग रहा था बस एक पल के लिए हवा में मैं सांस ले पाऊं। तब गुरुजी ने अपने शिष्य को उसके ईश्वर के साक्षात्कार वाले सवाल का जवाब देते हुए कहा, जब आत्मा को इतनी ही तड़प होती है ईश्वर से मिलने की जितनी तुम्हें डूबते समय हवा की थी, तब आत्मा को परमात्मा के दिव्य दर्शन होते हैं। ईश्वर से मिलने के लिए सबसे पहले तो अपनी आत्मा में वो भूख, वो तड़प पैदा करो, तभी ईश्वर का साक्षात्कार होता है और उन्हें प्राप्त किया जा सकता है। तो दोस्तों, अब आपको मालूम पड़ ही गया होगा कि ईश्वर की भक्ति के साथ उन्हें प्राप्त करने के लिए आपकी आत्मा में परमात्मा को पाने की भूख होनी बहुत जरूरी है। तब जाकर ईश्वर की कृपा प्राप्त होती है और उनका साक्षात्कार होता है। देखा कितनी इंपॉर्टेंट लाइंस हैं। एक छोटी सी कथा बहुत कुछ कह गई। कई लोगों के सवालों के जवाब छुपे हैं इस छोटी सी कथा में। कहता ना क्या चीज मिसिंग है, वो तड़प। हम करते तो हैं, कई लोग सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए भक्ति करते हैं, पूजा करते हैं, सब कुछ करते हैं, मगर जो तड़प होती है ना ईश्वर को पाने की, वो खाली होती है, वो बिल्कुल नहीं होती, जिसके कारण वो वो अनुभूतियां नहीं कर पाते। और जो भक्त उस तड़प से वो भक्ति करता है प्रभु को पाने के लिए, भगवत भक्ति के मार्ग पर है, उसे ईश्वर का साक्षात्कार होता है। प्रभु कहीं ना कहीं उसे अपनी उपस्थिति का एहसास दिलाते हैं। तो ये था आपके सवाल का जवाब। तो अपनी आप भक्ति करिए, मगर वो भूख पैदा करिए, वो भाव प्रकट करिए प्रभु के प्रति। प्रभु मैं आपका, आप मेरे, बस आपको पाना है, बस उस राह पे चलाओ मुझे जिससे आपकी प्राप्ति हो, मुझे आपके चरणों में जगह मिले मुझे। प्रभु देखना कोई ना कोई रूप में किसी ना किसी के माध्यम से आपको वो साक्षात्कार कराएंगे, अपने रूप का वो साक्षात्कार कराएंगे। देखना जिससे आपका पूरा जीवन पूरा पलट जाएगा, पूरा बदल जाएगा। तो वो भूख पैदा करो, वो तड़प पैदा करो, देखना एक ना एक दिन ईश्वर का साक्षात्कार आपको जरूर होगा, प्रभु की कृपा आप पर जरूर होगी और प्रभु के दर्शन भी आपको जरूर होंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आने वाले नए नए इंटरेस्टिंग व्लॉग्स हमारे फैमिली से जुड़े हो या फिर क्यू एन ए वाले हो या फिर ऐसे प्रभु से जुड़े हो, आप सबसे पहले देख सके। और जल्दी लौटूंगा मैं एक और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। तब तक Jai shri ram, जय हनुमान।